नमस्कार दोस्तों, आपसे वादा किया था कि 10 बजे के आसपास लाइव होंगे और आप मित्रों के जो भी प्रश्न होंगे उन पर चर्चा करेंगे। तो हेमंत जैन हैं, हेमंत जैन ने लिखा है कि महाराष्ट्र में उद्धव की काहली तो सामने आ रही है, बंगाल और बिहार से ज़्यादा खबरें नहीं आ रही हैं, आखिर क्या वजह है? तो भाई जैन साहब, मैं आपको बता दूं कि महाराष्ट्र में इसलिए ज़्यादा चर्चा हो रही है महाराष्ट्र को लेकर कि वहाँ संक्रमितों की संख्या सबसे ज़्यादा है। ये आंकड़ा 2000 पहुँचने वाला है। अभी जो कुछ समय पहले आंकड़े लिए थे तो 1982 लोग वहाँ संक्रमित हैं, एक सौ उनचास लोगों की अब तक मौत हो चुकी है और 22 की मृत्यु तो आज ही हुई है। वहाँ एक्टिव केस 1616 हैं और 217 रिकवर भी हुए हैं। आपने कहा है कि बिहार और पश्चिम बंगाल की चर्चा इतनी क्यों नहीं हो रही है, तो पश्चिम बंगाल बहुत बड़ा सूबा है, पर वहाँ पर 134 लोग ही संक्रमित हैं, यानी वहाँ की ममता बनर्जी सरकार ने काफ़ी हद तक चीज़ों को काबू में रखा है और वहाँ अभी तक केवल पाँच मौतें हुई हैं। 110 एक्टिव केस हैं और 19 जो हैं वो रिकवर किए हैं, जिनमें से तीन आज रिकवर किए हैं। जहाँ तक बिहार का प्रश्न है तो नीतीश जी मुख्यमंत्री हैं और बिहार में केवल चौंसठ केस सामने आए हैं अभी तक और केवल एक व्यक्ति की वहाँ कोरोना वायरस से मृत्यु हुई है। तो इसलिए बिहार और पश्चिम बंगाल की ज़्यादा चर्चाएं नहीं हो रही हैं। विजय कुमार कह रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन क्यों नहीं लगता, लगाते मोदी। तो भाई किसी स्टेट में जब कानून व्यवस्था पूरी तरीके से चौपट हो जाए, जब संवैधानिक संकट खड़ा हो जाए और जब चुनी हुई सरकार काम ना कर रही हो, लोगों का विश्वास खो चुकी हो, अराजकता की स्थिति पैदा हो गई हो, तब जाकर के तीन सौ छप्पन के उपयोग की बात आती है। और आपने पिछले पाँच साल का कार्यकाल भी देखा होगा नरेंद्र मोदी का, और ये भी जो दूसरा कार्यकाल है इसमें भी देखा होगा, उन्होंने कभी किसी सरकार को बर्खास्त नहीं किया है, कहीं राष्ट्रपति शासन नहीं लगाया है। जम्मू कश्मीर में अलग तरह की स्थितियाँ परिस्थितियाँ थी जब महबूबा मुफ्ती की सरकार से, जिसमें जो मिलीजुली सरकार थी और बीजेपी भी उसमें शामिल थी, उससे समर्थन भाजपा ने वापस लिया था। और चूँकि वहाँ कोई दूसरा दल सरकार बनाने की स्थिति में ही नहीं था तो वहाँ राष्ट्रपति शासन लागू करना पड़ा था। पर इसके अलावा कहीं कुछ इस तरह की राजनीतिक घटना हुई हो, मुझे याद नहीं आ रही है। मुकेश व्लॉग्स लिखते हैं कि कांग्रेस को पीएम केयर फंड पर दिक्कत क्यों है? तो कांग्रेस के बयान पिछले दिनों आए हैं, उन्होंने कहा है कि जो प्रधानमंत्री रिलीफ फंड है उसी में क्यों नहीं आ, लोग कंट्रीब्यूट करते, लोग दान करते। तो प्रधानमंत्री ने केवल कोरोना वायरस से संबंधित मामलों पर ही अलग से फंड बनाया है। जो प्रधानमंत्री रिलीफ फंड है वो और बहुत सारी घटनाओं के लिए, प्राकृतिक आपदाओं के लिए, अलग-अलग मदों में जब ज़रूरत पड़ती है तो उसकी हेल्प करने के लिए है। तो मेरे विचार से प्रधानमंत्री ने जो फैसला किया है अलग से फंड बनाने का, वो सही है। केतन ने लिखा है कि ऐसे माहौल में आपकी बातें सुन के अच्छा महसूस होता है, please welcome. Thank you Ketan ji. Jayesh Mehta लिखते हैं कि ओमकार जी आप वीडियो आप विदेशों का भी बताएं, वहाँ कोरोना की क्या स्थिति है। तो जयेश जी मैं आपको बता देता हूँ कि कुल मिलाकर के पूरी दुनिया में अब तक जो संक्रमितों की संख्या है वो सत्रह लाख बानवे हज़ार सात सौ बयासी है। सत्रह लाख बानवे हज़ार यानी अठारह लाख के आसपास ये संख्या पहुंचते हुए दिखाई दे रही है। और अभी तक पूरी दुनिया में एक लाख नौ हज़ार सात सौ पचासी लोग इसके शिकार हुए हैं, उनकी मृत्यु हुई है। और चार लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ पंद्रह लोग स्वस्थ भी हुए हैं, रिकवर भी हुए हैं। जहाँ तक दुनिया के बाकी देशों का मसला है कि वहाँ पर क्या स्थिति है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि अलग-अलग देशों में क्या स्थितियाँ हैं।
यूनाइटेड स्टेट में सबसे ज़्यादा संक्रमित हैं पाँच लाख तैंतीस हज़ार एक सौ पंद्रह, दो सौ छत्तीस इसमें आज जुड़े हैं और चार लाख बयासी हज़ार के आसपास एक्टिव केस हैं और अमेरिका में सबसे ज़्यादा मृत्यु हुई है बीस हज़ार पाँच सौ अस्सी। दूसरे स्थान पर स्पेन दिखा रहा है ये आंकड़ा, एक लाख छियासठ हज़ार के आसपास वहाँ पीड़ित हैं और वहाँ सोलह हज़ार नौ सौ बहत्तर लोगों की अब तक मृत्यु हुई है। इटली में एक लाख बावन हज़ार लोग पीड़ित हैं और वहाँ उन्नीस हज़ार चार सौ अड़सठ लोगों की मृत्यु हुई है। फ्रांस में एक लाख उनतीस हज़ार के आसपास, एक लाख उनतीस हज़ार छः सौ चौवन संक्रमित हैं, जिनमें से अब तक तेरह हज़ार आठ सौ बत्तीस की मृत्यु हो चुकी है। जर्मनी में एक लाख पच्चीस हज़ार चार सौ बावन पीड़ित हैं और वहाँ पर जो मृतकों की तादाद है वो दो हज़ार आठ सौ इकहत्तर है। चीन में मृतकों की तादाद तीन हज़ार तीन सौ उनतालीस है और टोटल वहाँ जो संक्रमित हुए थे वो बयासी हज़ार बावन हुए थे। यूनाइटेड किंगडम में अठहत्तर हज़ार नौ सौ इक्यानवे लोग संक्रमित हुए हैं और वहाँ नौ हज़ार आठ सौ पिछहत्तर लोगों की मृत्यु हुई है। बाकी भी हैं और इसमें इंडिया का जो आंकड़ा है वो आठ हज़ार पाँच सौ चार का है और भारत में दो सौ नवासी लोगों की मृत्यु हुई है। तो ये दुनिया के कुछ प्रमुख देश और भारत, इसमें साथ में मैंने बताया आपको कि भारत में क्या स्थिति है। अगला कमेंट लेते हैं आ, राम बी सिंह राणा, पूरे देश में स्वास्थ्य आपातकाल क्यों नहीं लगा रहे मोदी जी? तो राणा जी, मुझे लगता है कि पूरे देश में ही लॉकडाउन जारी है, अलग-अलग राज्य सरकारें भी लगी हुई हैं, प्रयासरत हैं सभी। जो बेस्ट ट्रीटमेंट हो सकता है वो दिया जा रहा है। जिनको एकांत में रखने की ज़रूरत पड़ रही है उनको एकांत में रखा जा रहा है, जो अस्पतालों में भेजे जा रहे हैं वहाँ उनका इलाज चल रहा है। निगरानी चल रही है, विदेशों से, चाइना से भी, दूसरी जगहों से किट मंगाई जा रही हैं ताकि जल्दी से जल्दी पता लग सके। और इधर तो अब जो टेस्ट है उनकी संख्या भी काफ़ी बढ़ गई है और भारत में अभी भी उतनी परेशानी नहीं है जितनी अमेरिका में, स्पेन में, इटली में, ईरान में, यहाँ तक कि यूनाइटेड किंगडम में, उन देशों में बहुत ज़्यादा फैल गया है। हमारे यहाँ चूँकि समय से लॉकडाउन हो गया था इसलिए बहुत ज़्यादा फैलने नहीं पाया है। तो अभी इमरजेंसी हेल्थ इमरजेंसी की ज़रूरत मुझे लगता है कि भारत में नहीं है, वैसी सिचुएशन अभी नहीं है। और एक अगला सवाल ले लेते हैं। अनिल कुमार ने टिप्पणी की टिप्पणी की है, सर गवर्नमेंट उन लोगों पर स्ट्रिक्टली एक्शन क्यों नहीं कर रही है जो लॉकडाउन का प्रॉपर पालन नहीं कर रहे हैं? तो भाई सख्ती तो हो रही है, कुछ कुछ राज्यों में सख्ती का उस तरीके से पालन नहीं हो रहा है जैसा होना चाहिए। जैसे मुर्शिदाबाद में जुमे पर लोगों ने जा कर के मस्जिद में नमाज़ पढ़ी और पुलिस ने उन लोगों को अरेस्ट नहीं किया, उनके ख़िलाफ़ मामला दर्ज नहीं किया, सख्ती दिखाई नहीं दी। इसी तरीके से दिल्ली में भी यही हाल हुआ था जब ये मरकज़ का सम्मेलन चल रहा था, तब अरविंद केजरीवाल सरकार की नींद अगर खुलती तो इतने मामले नहीं बढ़ते। कुल मिलाकर के जितने भारत में इस समय संक्रमित हैं उनमें से 43 परसेंट वही हैं, तबलीगी जमात वाले ही हैं, और अलग-अलग कई राज्यों में आधे से ज़्यादा मामला उन्हीं के हैं। तो कुछ सरकारें ढील दे रही हैं वोट परस्ती के चक्कर में। धर्मवीर प्रताप सिंह, इन्होंने लिखा है, आपका विश्लेषण तो ठीक है पर थोड़ा तर्क की कमी रहती है। तो धर्मवीर जी, ये आप पहले मित्र हैं जो इस तरह की बात कर रहे हैं कि मैं बिना तर्कों के बात करता हूँ या तर्क उनमें आपको कम दिखाई देते हैं। बाकी लोगों को तो इस तरह की शिकायत मेरे विचार से नहीं रही है, और अगर है तो बाकी लोग भी मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताएँ। अगर तर्कों की कमी रहती है तो वो इसका ज़रूर संज्ञान लें और अपने कमेंट में बताएँ कि कौन से तर्कों की कमी लगती है, और धर्मवीर जी भी बताएँ कि उनको कौन से वीडियो में किस तरह के तर्कों की कमी लगी है, ताकि आगे और प्रयास करें, ताकि आपको ये ना लगे कि भाई तर्कों की कमी रह गई है। श्याम नारायण लिखते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट जमातियों के खिलाफ सख्त कदम क्यों नहीं उठा रही? तो भाई सेंट्रल गवर्नमेंट भी उठा रही हैं और राज्य सरकारें भी अब तो उठा रही हैं। आज ही योगी सरकार ने सत्रह जमातियों को उठा करके अंदर किया है और अलग-अलग प्रदेशों में इन पर अब मुश्कें कसी जा रही हैं। तो ऐसा नहीं है कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जा रही है। जिन लोगों ने आ, कानून तोड़ा है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है और मोहम्मद साद की भी प्रतीक्षा कर रही हैं एजेंसियां। जैसे ही वो एकांतवास से बाहर आएंगे वैसे ही उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी। और जयास, जयेश मेहता और सौरभ ने लिखा है कि महाराष्ट्र पर कुछ बात करिए। तो भाई महाराष्ट्र की स्थिति तो चिंताजनक है। महाराष्ट्र ही एक ऐसा स्टेट बन गया है जहां सबसे ज़्यादा इस समय कोरोना संक्रम संक्रमण से पीड़ित हैं और वहां अब जाकर के उद्धव सरकार ने सख्ती करनी शुरू की है। लोगों को उनके मोहल्लों में, कॉलोनियों में, घरों में रोकना शुरू किया है। व्हीकल्स के चालान काटने शुरू किए हैं और जिन जिन क्षेत्रों में ज़्यादा संवेदनशीलता है उनको सील भी कर दिया गया है। तो देखिए, ये अगले कुछ दिनों में वहाँ से भी कुछ सकारात्मक समाचार मिलने की उम्मीद की जा रही है। तो मित्रों, अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। और अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। नमस्कार।